वापसी में अच्छा वाई यह तो मज़ा आगया साप पानी है सारा यह कितनी तर चलेगा यह बिजली होगा तो चलेगा नाई तो बंद हो जागा अच्छा चलो जी वापसी में मैं इधर ना हूंगा भी इन्शाला जाला जबरदस महौल बना हुआ जेकर है मैं जी विद्कोल अला करूंद बाड सी पहना नहीं की अजाज़त नहीं कोी मासलई मिया भाष बूर नहीं से नहीं नहींत बिल्लेटंगे इस साफियों कम में से के साफियों कर दो अच्छा जी अच्छा जी अलहम्दुलिल्ह अलहम्दुलिल्ह आज फिर मैं एक मरतबा मुझूद हूँ यहां बिंदर में और बिंदर में क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ कराची से देखे मैं सफ़ते करके आया हूँ और आपको मालूम है मेरे पसंदीदा होटल माशालला से छपरा होटल यकीन कीजिए इसलिए के भाई सादा सा बंदा हूँ सादा सादा चीज़ बड़ी अच्छी लगती है बड़ा मजाता है सकून मिलता है यह विंदर का जो है घसन होटल चौक है बड़ा फेमस है आगे चल करके मैं आपको दिखाता हूँ तो अभी इस वद देखे मैं क्या कर रहा हूँ अभी इस वज़ मैं कर रहा हूँ भाई नाशता है नाशता तो नहीं है इसको रिफ्रेश्मेंट कह सकते है चाय प्यूंगा इसलिए के 80-90 किलो मेटर मैं करके आ रहा हूँ कराचे से यहां तक नॉन स्टॉप मैं कहीं पर भी नहीं रुका पीछे का जो रास्ता है लास्ट व खारी का मजार है वो भी मैं आपको पूरी तफसील बताऊंगा कि किस तरफ है कहां पर है रास्ता विंदर से जाता है और अभी इस वद क्या कर रहा हूँ यह देख लिजिए आप यह जी भाई की चाय है और दो बिस्किट है हमेशा कहता हूं को जो पैकेट वाले बिस्किट होते हैं यकीन कीजिए उसका मजा नहीं आता है यह जो बिस्किट मिलते है ना खुले बेकरी वाले यह लोग जो भरनी के अंदर रखते हैं वो खाने का मजा आता है इस चाय के सा तो यहां पर जो है देखें माशाला से लोग जो है अपना टाइम पास करते हैं खेलते हैं यह यहां भाई जो है इस होटल का मालिक है तो बकिया जी चलते हैं आगे आगे आपको हसन होटल चौक की ही है ये हसन होटल चौक पर जा करके इसके बाद पेटरॉल भी डलवाना है उसके आगे अपना सफर शुरू करते हैं तो आगे भी मेरे साथ आप इसी तरह बने रही होगा तो अलहमदोलिल्ला जी रिफ्रेश्मेंट हो गई आपको दिखा चुका हूँ अभी मेरा सफर है हसन होटल चौक की तरफ ये सामने ही हसन होटल चौक है यहां पर ये करना है कि सबसे पहले देखें मैं पेटरॉल डलवाँगा वो भी मैं आपको दिखाता हूँ और अक्सर मै आगे की तरफ भड़ते चले जाते हैं खुजदार कोईटा और ताफ्तान की तरह तो ये रेट मजीद कम होता जाता है ना तो यहां पर जो इस वक्त पेटरॉल का रेट चल रहा है वो 210 रुपे का है यानि के पर लेटर और 50-60 रुपे का जैसा कि मैंने आपको बताया कि ड अभी जो है यहां से देखें यह हसन होटल चौक है यहां से सीधे हाथ हमने टर्न करना है हर बंदा जानता है इस रास्ते को हर लोकल आपको गाइड करेगा जब आप उसको बताएंगे कि मैंने जाना है विंदर डैम विंदर डैम इसलिए कह रहा हूँ कि देखें यह जो द हमने विंद्र डैम जाना है विंद्र डैम की साइड पर जाएंगे वहां पर आपको खुधी यह नजा जाएगा कि दरगा जो है कहा पर है इसलिए कि पहाड़ी की चोटी पर है और दूर से नजाता है यह मजार अच्छा जी सीन यह है कि सीन बड़ा जबरदस्त है माशाला यह जो पूरी सड़क है आप बलीव कर लीजिए इसके अंदर बागात ही बागात हैं सड़क पर और इंतहाई खुबसूरत महौल है यकीन करें और पूरी सड़क जो है यहां से लेके कनराश तक टुपकों तक मतलब पिकनिक पॉइंट से पिकनिक पॉ जबरदस्त महौल है यह देखें अचा अभी क्या है मैं इसलिए रुका हूँ मैंने का आपको मैं दिखाता चलूँ अभी मुझे जो है कपास नजर आ रही है यह देखें माशालला कपास लगी हुई है सब तरफ और कपास जो है टूड भी रही है देखें इसको तोड भी इसको निकाल रहा है और साथ ही साथ जो है न देखें चीकू चीकू के बागात तो बहुत ज्यादा है यह देखें माशालला यह तो खैर बाग छोटा है लेकिन इसके लावा मैं आपको बड़े बाग भी दिखाऊंगा और चीकू भी इसी तरह है के त्यार होते रहते हैं और माशालला से इसको जो है मंडी में भीज़ते रहते हैं माशालला से उसी सड़क पर चलते चलते तो मैंने का वो भी आपको यहां का माहौल दिखा दो देखें आप माशालला सुभान अल्ला मैं कहता हूँ आप किसी भी पॉइंट पर मत जाएं फैमली को लाएं और बस इस सड़क का एक विज़िड कर लें समझें के आपकी पिकनिक हो गई जबर्दस यह देखें इदर यह ट्यूबल लगा हुआ हुआ है बोर है चलाते हैं इसको फिर आगे टैंकिया चोटी बनी हुई है नहने की भी जगा है और यह देखें जी जो हम बच्पन में काम करते थे बदाम तोड़ने वाला और इदर यह देखें और माशालला से त्यार बदाम है और इसकी जो चाओं है सुभान अल्ला यह देखें यह देखें सुभान अल्ला मुझे तो लग रहे हैं ना इदर कोई धोड़ने वाला ना कोई दर खाने वाला चलते चलते फिर हम आगे जी शरीफे के बाग में और यह जो है सारा शरीफे का बाग है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ और अभी जो है ना देखे खजूर जो है खजी उसका भी मौसम है कुछ पौदों पर त्यार है और कुछ पर नहीं त्यार देखे ये वाले जो है ये त्यार है ये माशालला से आप देखे ये देखे जबर दस यकीन कीजिए मेरा दिल है मेरा दिल कर रहा है कि उपर चड़ ढहूं बस अचा कुछ द्रक्तों पर जो है ना पहले त्यार हो जाती है कुछ पर लेट त्यार होती है इस पर अभी त्यार नहीं है यह भाले देखें यह कच्छे हैं सारे यह वाली त्यार है माशाल्रा से तो मुझसे रहा नहीं जा रहा देखें नीचे भी गिरी हुए है सारी ये तियार होने की निशानी है कि माशाला से तियार है पक पक के नीचे गिर रहे हैं ये यकिनन इसको वो जो है क्या कहता है परिंदे वगारे ये आके नीचे गिरा रहे है अच्छा अब देखें ये शरीफे का बाग है शरीफा भी आपको दिखा दूँ ये देखें बहुत ही अच्छे साइज में और बड़ा ही जबरदस बाग है अभी कोई मुझे दर बच्चे वगरा नजर नहीं आ रहे हैं कोई बंदा नजर नहीं आ रहा है अगर आए नजर तो मैं उसको कहूँ के भाई मुझे भी उतार के दो मैं भी चेक करूँ लेकिन खेर कोई बात मुझे तो पका हुआ नीचे नीचे नहीं मिलेगा ये देखें ये तो खेर कच्चा है तो बड़ा ही जबरदस महौल माशाला देखें आप तो मैंने का आपको ये भी दिखा दूँ इस सड़क पर देखें पहले भी बता चुका हूँ मैं दुबारा बता रहा हूँ कि लात माखंक से तरफ से आपको दिखाया था और ये यहां पर जो है इनकी पैकिंग हो रही है अप इनकी पैकिंग भी दिखाता चलो है यह देखिए já दिखह विए सारा मालला कराची जाता चालो ये तियार है अभी आज़्र पर देख लेस सब माशालों ओर देखा दूआ चलो तो चलें जी आगे चलते हैं अपना सफर शुरू कर रखते हैं आगे के जो मंजर हैं वो भी आपको दिखाता हूँ छौन बड़ी जबर्दस नीम का दुर्खत है उसके नीचे बैठके यह लोग अपनी पैकिंग कर रहा है ठीक है लाला मेरबानी से बड़ी मेरबानी क्या आ हैं आप ठीक है यह देखें माशाललह माशाललह यह देखें यह खुबसूरती है यहां के कंटिनियूस देखें पानी आ माशाललह से नीचे बोर किया हुआ है यहां पर पानी भरता रहता है यहां से सप्लाई अगर पानी की देनी है तो भी ठीक है वरना यहां से नीचे खेतों को आगे जा रहा है वहां पर बैठके बाई कपड़े भी धो रहा है असलाम अलेकों क्या हाल है कैसे आप खेरियत से ठीक है तबियत ठीक है अच्छा जी अलहम्दोलिल्ला अलहम्दोलिल्ला एक और पॉइंट शानदार इंतहाई जबर्दस यकीन करें मैंने आपसे काया कि देखें यह पूरी सड़क है ना देखें यह आरी है विंदर से ना पूरी सड़क जो है बागात है दाएं बाएं चिदर रूख जाएं पिकनिक पॉइंट है जिदर रूख जाएं अभी आप यह महौल चेक करें पहले आप माशाला से और उसके बाद ये द्रख्ट से कर इतना भड़ा द्रख्ट है यकीन कीजिए और इसकी जो च्छाओं है आउट कलास जितनी भी गर्मी है नीचे ठंडा नीचे माशाला ठंड मिलेगी आपको और जब आता हूँ मैं इदर जरूर रुकता हूँ इस द्रख्ट के नीचे फिर इन भाईयों से थोड़ी सी कचैरी करते हैं जब भी मैं आता हूँ भाईयों से मिलता हूँ और ये द्रख्ट बहुत पुरान है आपको देख के अंदाजा हो रहा होगा और बड़ी ही घनी चाहूँ है इसकी यकीन कर फिर उन्होंने ये सिटिंग जगा बनाई हुई है बैढने के लिए जब के मैं इनको छेड़ता हूँ कभी कबार जब भी आता हूँ मैं कहता हूँ भाई इदर चाय का भी इंतजाम होना चाहिए ताके लोग इदर बैठें और साथ साथ एक चाय का दोर चले अचा इन्होंने देगे न तकिये के लिए क्या किया हो इसको उठाया होगा न ताके वो जिसको क्या कहते है टेका शेका लगाना हो जो सकून के साथ आप लेड़ जाए आपका सर उपर रहता है यह माशाला से पानी चल रहा है यहां पर बोर का और यह फिर खेतों को अपने लगाते हैं आगे जाता है इदर से बंद किया हुआ है आगे को छोड़ा खेत के लिए पानी लेकर जा रहा है यह नीचे जो है फालसे का द्रख्त है पूरा बाग है मैं लेकर चलता हूँ आपको वो भी दिखाता हूँ नहा सकते हैं नहा सकते हैं दर माड़ा कृत्ना कितना गियरा यह यख लेयर हो बाधnya गया झाण्याक कृत्ता हूँ पड़ा खुए इफच्ण का वद्द के जैके वहा उत्या क्श्वार इव मज़ी को तो मज़ा आ गया पानी है यह कितनी दिर चलेगा यह बंद जाएगा बंद जाएगा अच्छा जी वाफसी में इधर नहूंगा भी इन्शाला ताला जबरदस मौहल बना हुआ जए वाफसी में नहाने की अजासत है नहीं कोई मसला ही नहीं है अच्छा जी मैं आ बाया देखें हमेशा बताता हूं लोग बड़े अच्छे हैं यकीन करें महबत करने मना नहीं करने आला उसके बाद जी देखें हम पहुंच जाते हैं बंगला नदी बंगला जो नदी है बंगला पुल कह लें बंगला नदी कह लें बंगला असल में पिकनिक पॉइंट है यहां पर एक बंगला बना हुआ था रेस्ट हाउस इस वज़ा से इसका नाम जो है बंगला जो है रखा गय यहां की खुसूसित यह कि यह भी एक पिक्निक पॉइंट है इससे पहले मैं इसको कवर कर चुका हूँ इसकी मुकमल वीडियो बना चुका हूँ और समझ लीजिए कि बस हम अपने पॉइंट पर पहुंच चुके हैं इसके तकरीबन एक या दो किलो मेटर या तीन किलो मेटर कह लीजिए आगे जो हमारा मजार वाकिया है अब भी देखें जी हम अल्ला का शुकर है अलहमदलिल्ला तकरीबन देखें दरगा के करीब आ चुके हैं आपको सामने देखें हाइट पर ये दरगा भी नजर आ रही होगी तो मैंने का ये जो क्रॉसिंग है बड़ा ही खुबसूरत मंदर है यकीन कीजिए मैंने का मैं इसको मिस ना करूँ ना किसी भी तरह से आपके लिए जितना ज्यादा से ज्यादा सीन कैप्चर कर सकता हूँ नीचे से चलता हुआ पानी अच्छा पानी एक तरफ नहीं चल रहा इसकी दूसरी तरफ भी जो ना पानी चल रहा है जिसको हम विंदर रीवर कहते है तो यहाँ पर देखें एक और चीज़ मैं गाइड करता चलूँ के सीन ये है के सीन बड़ा जबरदस्त है और सीन इस त चाता हूँ कि आपको जो नेक्स वीडियो है वो यहाँ का पूरा उसका टूर करवाओं और शायद जो है मुझे यहाँ पर एक दिन रुकना भी पड़ जाए नेक्स डे मैं फिर एक और पॉइंट पर जाना है उसका तो खेर मैं नहीं बताऊंगा आपको कहां पर जाऊंग है तमाम मेरे सफरों की तरह यह सफर भी पाखेरियत अलहम्दोल्ल्ह पूरा हुआ और मैं खेर खेरियत से हाजरत बाबा छुटा पीर इनकी धरगा तक इनके यहनी के मजार तक खेर खेरियत से पहुंच चुका हूँ अब यह करते हैं कि ड्रोन वीव भी देखें हो सकता है मैं इसके बाद एड़ करूँ तो अभी आपको मैं अंदर के मनजर दिखाता हूँ पक्या तो तुस तमाम चीज़ें मैं आपको बता चुका हूँ यह सारी जो है विंदर डेम की साइट है यह सामने जो है डेम बन रहा है वहां से भी मैंने आपको दिखा दिखा दिया था यहां से भी देखे मैं आपको दिखा देता हूँ यह आपको देखे नजर आ रहा होगा यह देखे यह बंद बांद रहे दोनों तरफ ठीक है जी और उसी में यह मजार है आपको मैं अंदर कापीस का विजड कराता हूँ माशाला माशाला बहुत भड़ा इसका कमरा नहीं है छोटा कमरा है क्यूंकि एक ही कबर है और बता रहे हैं कि तीन सो साड़े तीन सो साल इसको हो गए और मैं कोशिश करता हूँ कि यहां पर तारीख लिखी हुई है यह साई हाँ एक मैं इसको हट सकती है उपर से पगड़ी मैं चार हूँ इसकी तारीख लोगों तक पहुँचे ग्यारा सो तीस है पंदरा जिलहज ग्यारा सो तीस वियोर्स देखें तारीख दिखाने का यही मकसद था जैसे इन्होंने कहा कि तीन सो साल हो गए तो ताकि यह चीज़ कंफर्म हो जाए और देखें इससे नजर भी आ रहा है और आप लोगों के लिए भी देखें इसको सम अजने में असानी हुई तो अब आप लोगो लोगो खुद अंदाजा लगा लिजिएगा ग्यारा सो तीस में इनके वफात हुई है तो कितने साल हो गए यह अब आप खुद भी अंदाजा कर सकते हैं अच्छा जी अलहम्दोलिल्ला आपको मजार का भी सीन दिखा दिया ड्रोन विव भी दिखा दिया अभी मैं आपको जो है यहां पर जो खिद्मत पर मामूर होते हैं उनसे मैं मुलाकात करवाता हूँ और इसके बारे में जो बज़र्ग थे इनके बारे में ये भी बताएं कि इनकी क्या करामाद थी और यहां पर जो इनकी कबर है कब से है कितना अरसा हो गया आप कब से देख रहे हैं मैं सर यहां पर तक्रिबन दो साल से हूँ ठीक है मुझसे पहले कोई और बंतल खिद्मलगार थे ठीक है अब यह भी एक खलीपा है नवास बाखड़ा ठीक है थोड़ा सा हुचा बोलना अआ यदिअ हम ऑ़े दो साल हुए मुझसे साभी शाड़े तीन सा और है किया है तो यह कंब से है अपומצ यदख इनकी हैं आपकी जो मतलब जिसको कहते हैं शाओर और और वजब आपने हो संबाल है उस वक्त से देख रहे हैं इसको मैं देख रहा हूं वह भलके मेरे जो बड़े थे वो भी देख रहे हैं यहाँ पर अच्छा यह निके पर आपने बड़ों से सुना होगा सुनते आ रहे हैं माशाला माशाला और जो साहिए यह आएं असल में सिंद से उस कि क्रामात क्या है चुटा साइन नाम इनका चुटा है या किसी वज़ा से नाम पर नाम इसका जो चुटा है अच्छा क्रामत क्या है इनकी क्रामात तो सर बहुत हैं लेकर वो ज्यादा बड़ों को मालूम है अच्छा मुझे ज्यादा मालूम नहीं लेकर बड़े बड़े आपके लिया है अच्छानों तो यहां पर आते हैं लोग मासाला साथा है लोग आते हैं चुटीों से जुम्रा जम्मा हफ्ता रशोग यदेत如果你 इड़का zu यह जगा बड़ी जबरतस है चबनुं उस अइस हृभ पानी ऑन इस तरह भी पानी तो ये था जी मेरा आज का सफर अब मैं आप से अजाज़त चाहूंगा अपना ख्याल रखियेगा दुआओं में याद रखियेगा जिन्दगी रही तो नए वीडियो में नए मुकाम पर फिर मुलाकात होगी अल्ला हाफिस